हर बार दो मिनट वाली मैगी खा खा कर अगर आप बोर हो गए हैं तो इस तरह से बनाइए instant red sauce Maggi. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और जल्दी बन जाती है क्योंकि ये इंस्टेंट में हम बनाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैगी नूडल्स के पैकेट को खोलकर उसे हम बॉईल कर लेते हैं। दो मिनट ही इसे बॉईल करना है और इसका पानी हम अलग कर देंगे और इसे एक छन्नी में छान लेंगे। और यहाँ मैंने टमाटर ले लिए हैं तीन और इसे हम ब्लांच कर लेंगे और इसका हमने पेस्ट बना लिया है। अब हम ले लेते हैं एक कढ़ाई और कढ़ाई में ले लेते हैं तेल। तो तीन से चार चम्मच हम तेल लेंगे और तेल को गर्म होने देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं ये बारीक कटा हुआ लहसुन। आप चाहें तो इसमें बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन बटर नहीं था मेरे पास तो हम तेल से भी इसे बना सकते हैं। और लहसुन को थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक इसे हम भूनेंगे, हल्का सा दो मिनट के लिए ही भूनेंगे। और इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं ये अदरक लहसुन का पेस्ट और आधी चम्मच हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। और अदरक लहसुन के पेस्ट को एक मिनट भूनने के बाद इसमें हम डाल देते हैं बारीक कटी हुई प्याज। ये इंस्टेंट मैगी बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। आप सभी प्रकार की मैगी जो खाते आए हैं सभी का टेस्ट भूल जाएँगे इसे खाने के बाद। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है ये। तो प्याज को भूनने के बाद दो से तीन मिनट प्याज को भूनेंगे। इसका कलर चेंज नहीं करना है, आपने देखा ये इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। बस मीडियम फ्लेम पर हमें इसे भूनना है। मैंने थोड़ा सा तेल और डाला है, थोड़ा सा तेल मुझे कम लग रहा था। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं गाजर बारीक कटी हुई, क्योंकि गाजर पकने में थोड़ा सा टाइम लेती है, तो प्याज गाजर को एक साथ भून लेंगे। दो मिनट तक गाजर को भूनने के बाद इसमें डाल देते हैं काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच ऑरिगेनो डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच चिली फ्लेक्स। आप जैसा भी चटपटा खाना चाहते हैं चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें कोई लाल मिर्च वगैरह नहीं डाली है। अब सभी चीज़ों को अच्छे से भूनने के बाद, धीमी आंच में भूनने के बाद हम इसमें डाल देते हैं ये एक टेबल स्पून मैदा। और मैदा को थोड़ा सा इसमें खुशबू आने लगे तब तक हमें भूनना है, इसका कच्चापन ख़त्म करना है, बस तब तक हमें मैदे को भूनना है। तो यहाँ मैदे को भूनते हुए दो मिनट हो गया है और इसमें से खुशबू भी आने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं फ्रोज़न कॉर्न्स। मेरे पास कॉर्न्स रखे हुए थे तो मैं इसमें डाल देती हूँ, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और इसमें डाल देती हूँ मैं बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, और बीन्स है आपके पास तो बीन्स भी डाल सकते हैं। और अच्छी तरह से थोड़ा सा इसे हम भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा हमें क्रंचीनेस चाहिए सब्जियों में, तो थोड़ा सा हम भून लेंगे इसे। इसके बाद मैं इसमें डाल देती हूँ ये टमाटर का पेस्ट जो हमने बनाकर रखा था, इसे डाल देते हैं और जार को धोकर भी डाल देते हैं और टमाटर को भून लेते हैं। टमाटर डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं नमक, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे क्योंकि हमने सब्जियां डाली है। और मैगी का मसाला डालेंगे, उसमें भी नमक रहता है तो थोड़ा सा ध्यान से डालेंगे। दो से तीन मिनट तक टमाटर के भूनने के बाद हम इसमें डाल देते हैं दूध। तो मैंने यहाँ आधा कप दूध लिया है, ये मेरा कप आधा कप वाला है। तो इसके बाद मैंने दोबारा दूध डाला है, तो थोड़ा सा हम कम डालेंगे आधे कप से।
और अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे। और ये जैसे ही हम इसमें डाल देते हैं, थोड़ा सा इसमें गाढ़ापन आना शुरू हो जाता है क्योंकि हमने मैदा डाला था इसमें और इसकी ये सॉस बनकर तैयार हो रही है। ये इंस्टेंट सॉस बनकर तैयार हो रही है, नहीं तो हमें अलग से सॉस बनाना होती है और इसे हम गाढ़ा होने तक पकाएँगे। थोड़ा सा मैं इसमें फूड कलर डालूँगी, थोड़ा सा इसमें अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते तो आप कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं जब हम मसाला तैयार करते हैं तब। और मैंने कश्मीरी लाल मिर्च नहीं डाला था इसलिए इसमें थोड़ा सा फूड कलर डालूँगी, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए आप, थोड़ा सा इसे गाढ़ापन आने लगा है और बॉयल भी होने लगा है ये। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ चीज़। तो मेरे पास ये स्लाइस वाली चीज़ रखी हुई थी, इसे डाल देते हैं। तो दो स्लाइस मैं इसमें डालूँगी। चीज़ से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें, तो चीज़ ज़रूर डालें। आपके पास ये वाली चीज़ नहीं है तो क्यूब वाली आती है, अमूल की क्यूब वाली चीज़ आती है, उसे भी डाल सकते हैं। और चीज़ के मेल्ट होने तक इसे हम पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं मैगी जो हमने बॉईल करके रखी थी। ये देखिए, अगर थोड़ा सा चिपक गई है तो थोड़ा सा इसमें पानी डालकर हम इस तरह से कर सकते हैं, क्योंकि मैगी जो है बॉईल होने के बाद चिपकने लगती है। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे ठंडा वाला तो ये अलग अलग हो जाएगी। इसके बाद इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और दो मिनट फिर से इसे पकाएंगे। बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सॉस हमारी पकी हुई थी। अच्छे से मैगी को सॉस में इस तरह से लपेट देंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं ये शेज़वान सॉस। तो दो छोटे चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ शेज़वान सॉस और जो हमने मैगी का पैकेट मैगी के अंदर से निकलता है उसे भी डाल देते हैं। आप चाहे तो पहले भी इसे डाल सकते हैं, मैं भूल गई थी, लेकिन आप पहले ही डालिए ताकि अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। बाद में भी डाल देते हैं तभी मिक्स हो जाएगा। तो अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर देते हैं और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ये शेज़वान सॉस डालने के बाद। और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, इसका कलर भी बढ़ जाता है। तो यहाँ हमने red sauce मैगी तैयार कर ली है। तो आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए और आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि आप कौन-कौन सी मैगी और खाते हैं, कौन-कौन सी मैगी आप तैयार कर लेते हैं। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक मिल सके। देखिए क्रीमी और सॉसी ये मैगी तैयार हो चुकी है। और लास्ट में मैं इसमें डाल देती हूँ ये green onion, fresh green onion डालेंगे और इसे हम प्लेटिंग कर लेते हैं। देखिए
red sauce मैगी को गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे, तभी इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ के आता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching.